Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज हम नमकीन जीरा बिस्किट बनाने जा रहे हैं, जिसे हम बिना सोडा, बिना बेकिंग पाउडर के साथ बनाएंगे और इन बिस्किट को हम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे और घर पर ही रखे हुए नॉर्मल इंग्रेडिएंट के साथ बनाकर इसे तैयार करेंगे, जिन इंग्रेडिएंट्स को अरेंज करना आप सभी के लिए आसान हो जाएगा। और बेकरी स्टाइल में नमकीन जीरा बिस्किट बनाकर आप आसानी से इन्हें स्टोर भी कर सकोगे और फेस्टिवल आने पर आप इसे बनाकर अपनों को गिफ्ट भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आई तो आप इसे ज़रूर से लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ में इसे ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं ये आसान सी रेसिपी नमकीन जीरा बिस्किट बनाने की। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर घर पर बना हुआ बटर मक्खन ले रहे हैं। हमारे बिस्किट परफेक्ट बने इसलिए हम यहाँ पर मेजरमेंट के साथ इसका वेट कर लेंगे और आपको कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए मैं आपको मेजरिंग स्केल पर यहाँ पर ये दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, आप वॉच कर सकते हो कि यहाँ पर हम 80 ग्राम जितना घर पर बना हुआ बटर ले रहे हैं। आप यहाँ पर मार्केट का बटर भी ले सकते हो या फिर आप वनस्पति डालडा घी भी ले सकते हो या फिर बेकरी का मार्गरीन भी ले सकते हो इन बिस्किट को बनाने के लिए। और आज हम यहाँ पर एकदम आसान तरीके से घर पर बने हुए बटर से हम बिस्किट बनाएंगे, वो भी एकदम मार्केट जैसे टेस्ट और टेक्सचर के साथ में। और आप यहाँ पर बटर की कंसिस्टेंसी वॉच कर सकते हो फ्रेंड्स। और इस तरह के बटर की कंसिस्टेंसी होने पर ही हम बिस्किट बनाने के लिए इसे यूज़ करेंगे। आपने यदि इसे फ्रिज में रखा होगा तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए पहले फ्रिज में से बाहर निकाल कर रख दीजिएगा, उसके बाद ही बिस्किट बनाने के लिए इसे यूज़ कीजिएगा। इस बाउल के ऊपर हम एक स्टेनर रख देंगे और इसके अंदर हम 40 ग्राम जितनी घर पर पीसी हुई चीनी ले रहे हैं। आप यहाँ पर कैस्टर शुगर का भी यूज़ कर सकते हो इन बिस्किट को बनाने के लिए। आप जब भी बेकिंग करेंगे ना फ्रेंड्स, तो आप सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ज़रूर से स्टेनर से छान कर ही डालेंगे। इससे हमारे बिस्किट का जो टेक्सचर होगा वो परफेक्ट आएगा। तो मेरी ये टिप ज़रूर से याद रखिएगा। और इसी के साथ में इसके अंदर हम 10 ग्राम जितना मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हैं और साथ में ही 10 ग्राम जितना कस्टर्ड पाउडर ऐड कर देंगे और सारे ही ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से स्टेनर से छान कर इसके अंदर हम डाल देंगे। यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हो इसे फेंटने के लिए। मैं यहाँ पर हैंड विस्कर का यूज़ कर रही हूँ। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसके अंदर मिल्क पाउडर और कस्टर्ड पाउडर ऐड किया है ना, इससे हमारे बिस्किट का जो टेस्ट और टेक्सचर होगा ना एकदम मार्केट जैसा आएगा। एक बार ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से फ्लफ़ी होने तक इसे फेंट लेंगे। यदि आप घड़ी से वॉच करते हो तो आपको यहाँ पर इसे पाँच मिनट तक फेंटना होगा या फिर आप इसे फ्लफ़ी होने तक फेंट लीजिएगा, आपको आसानी रहेगी। तो आपका एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम घर पर बना हुआ बटर ले रहे हैं ना, इसलिए हम इसे पाँच मिनट तक फेंटेंगे। इन केस फ्रेंड्स, यदि आपने मार्केट का बटर लिया हो या डालडा घी लिया हो या मार्गरीन से हम ये बिस्किट बना रहे हो ना, आपको यहाँ पर इसे फेंटने में दो से तीन मिनट और ज़्यादा लगेंगे इस बटर को फ्लफी करने के लिए। मेरी ये ट्रिप ज़रूर से याद रखिएगा। आपको उस केस में थोड़ा सा इसे ज़्यादा फेंटना होगा। इसलिए फ्रेंड्स मैं हमेशा घर पर बने हुए बटर से ही biscuit है, नान खटाई है। मैंने नान खटाई की रेसिपी भी आपके संग में शेयर की है। I hope friends आपने वॉच की होगी और आपको बहुत हेल्पफुल रही होगी। यदि फ्रेंड्स आपने अब तक वॉच नहीं की है तो मैं इसके लिंक दे रही हूँ, आप ज़रूर से वॉच कीजिएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हम हमेशा घर के बटर से जब इस तरह के biscuit बनाते ना तो एकदम बेकरी स्टाइल के बनेंगे, हंड्रेड एंड वन परसेंट, जो हमारे यहाँ सभी बेहद पसंद करते हैं। आप भी एक बार इस तरह के biscuit बनाएंगे ना तो आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो मेरी ट्रिक है ना, ट्राई कीजिएगा। एक बार मुझे कमेंट्स करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कितनी हेल्पफुल रही। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझे इसे फेंटते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। आप यहाँ पर वॉच कर सकते हो फ्रेंड्स, इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारे बटर की आ जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा बटर अच्छे से फ्लफी हो चुका है और इसके अंदर हम तीन ग्राम जितना नमक ऐड कर देंगे। यदि आप स्पून से मेजरमेंट करेंगे तो यहाँ पर हम हाफ टी स्पून जितना इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने नमक डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर से एक स्ट्रेनर रखेंगे और इसके अंदर हम 120 ग्राम जितना मैदा ऐड कर देंगे और इसे भी हम स्ट्रेनर से छान लेंगे। और यहाँ पर हम नमकीन biscuit बनाने जा रहे हैं तो इसके अंदर हाफ टी स्पून जितना अजवाइन को हाथों से क्रश कर कर डाल देंगे और साथ में ही हाफ टी स्पून जितना जीरा भी हाथों से क्रश कर कर डाल देंगे। और यहाँ पर हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। और आप एक बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, इस डो को बनाते समय यहाँ पर हमें बिल्कुल भी पानी और दूध का यूज़ नहीं करना है। इससे हमारे biscuit की जो क्रंचीनेस होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसीलिए फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही कहा था, यदि आप यहाँ पर मार्केट का बटर या घी या मार्गरीन यूज़ कर रहे हो ना, तो आप यहाँ पर जब हम बटर को फ्लफी बनाते ना, उसी समय उसी स्टेज पर आप दो टीस्पून जितना पानी ऐड कर दीजिएगा। मैदा ऐड करने के बाद में पानी बिल्कुल भी ऐड मत कीजिएगा। मेरी ये टिप जरूर से याद रखिएगा, आपका परफेक्ट हंड्रेड एंड वन परसेंट biscuit का रिजल्ट लाने के लिए आपको हेल्प मिलेगी। इसलिए आप हमेशा घर पर बने हुए बटर से बेकरी स्टाइल के biscuit आसानी से बना सकते हो। यदि आपने अब तक ट्राई नहीं किया है ना, एक बार मेरी रेसिपी देखने के बाद में ट्राई कीजिएगा। आप इस तरह से biscuit हमेशा बनाएंगे, ये गारंटी है मेरी। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आप वॉच कर सकते हो और उतने ही बटर में हमारा ये सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो चुका है और इसके अंदर हमने पानी और दूध की मात्रा बिल्कुल भी ऐड नहीं की है।
अब हम यहाँ पर biscuit बना रहे हैं तो इसे मैं प्लेटफॉर्म पर ही अच्छे से पहले हाथों से थोड़ा सा चपटा कर लूँगी, थोड़ा सा स्क्वायर शेप दे देंगे। जो भी biscuit आपको शेप में कट करना है आसानी रहे। तो यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा इसे हाथों से फैलाते हुए और थोड़ा सा बेलन से एक जैसा कर देंगे ताकि हमारे biscuit का जो लेबल है एक जैसा रहे। और यहाँ पर फ्रेंड्स यदि आप ऊपर से जीरा और अजवाइन स्प्रिंकल करना चाहते हो, थोड़ा थोड़ा सा अजवाइन और जीरा मिक्स कीजिएगा और यहाँ पर इसे स्प्रिंकल कर दीजिएगा और रोलर से इसे एक बार फिर से बेलन से फेर दीजिएगा इसके ऊपर से, ताकि हमारे जीरा और अजवाइन इसके ऊपर अच्छे से सेट हो जाए। पर मैं फ्रेंड्स हमेशा इस तरह के biscuit डो के अंदर ही जीरा और अजवाइन डाल देती हूँ, ऊपर से मैं जीरा और अजवाइन को स्प्रिंकल नहीं करती हूँ। मैं हमेशा इस तरह से ही biscuit बनाती हूँ। मैं वही रेसिपी शेयर करती हूँ फ्रेंड्स जो मैं बनाती हूँ और जिसका 101% टेस्ट और टेक्सचर रहता है, इसलिए मैं वही रेसिपी आपके संग शेयर कर रही हूँ। मैं इसे ऐसे ही रोलर से फ्लैट कर लूँगी और अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसे शेप दे दूँगी। आप यहाँ पर फ्रेंड्स इसे कुकीज़ कटर से भी कट कर सकते हो। आप यहाँ पर नहीं तो अपनी पसंद के अकॉर्डिंग जो भी शेप देना चाहते हो इन biscuit को आसानी से दे सकते हो। तो यहाँ पर हम इस तरह से शेप कट कर देंगे। इन biscuit का लुक थोड़ा सा बेकरी स्टाइल के उठकर आए, इसलिए मैं यहाँ पर नाइफ से ही थोड़ी सी हल्की सी डिज़ाइन कर रही हूँ ताकि हमारे biscuit बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। आप चाहे तो इसे प्लेन भी बना सकते हो। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैं इन biscuit पर इस तरह से डिज़ाइन कट कर लूँगी और, और स्पैचुला से इन्हें हल्के से उठाएंगे, इसे बेकिंग ट्रे में अरेंज कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर हम biscuit माइक्रोवेव में बना रहे हैं, इसलिए मैं इसे माइक्रोवेव की बेकिंग ट्रे में इसे सेट कर रही हूँ। यदि आप माइक्रोवेव में ये biscuit नहीं बनाना चाहते हो तो आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हो और थाली में Butter पेपर लगाकर भी इन biscuit को सेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर माइक्रोवेव में बनाने जा रही हूँ, इसलिए मैं इसे बेकिंग ट्रे में सारे ही बिस्किटों को इस तरह से थोड़ी थोड़ी सी दूरी पर अरेंज कर दिए हैं ताकि हमारे सारे ही biscuit एक ही बैच में अच्छे से बन जाए। ये यहाँ पर आप फ्रेंड्स देख सकते हो सारे ही biscuit को मैंने अच्छे से अरेंज कर दिया है। आखिरी में थोड़ा तो ये एक बड़ा पीस यहाँ पर बन गया है, वो आप वॉश कर सकते हो। तो यहाँ पर हम biscuit को माइक्रोवेव में बनाने जा रहे हैं। तो माइक्रोवेव की लो रेक को हम माइक्रोवेव में रख देंगे और माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर 160 डिग्री पर इसे 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा माइक्रोवेव प्रीहीट हो चुका है और माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर 160 डिग्री पर 20 से 25 मिनट के लिए हम ये बेकिंग ट्रे उस लो रेक पर हम सेट कर देंगे, बेक होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स सभी के माइक्रोवेव का टेम्परेचर अलग-अलग होता है। आप एक बार अपने माइक्रोवेव को इस तरह के biscuit बनाकर टाइम सेट कर लीजिएगा तो आप हमेशा उस तरह से उस टाइमर पे आप biscuit बनाइएगा, आपके biscuit कभी भी ख़राब नहीं बनेंगे। तो मेरे biscuit हमेशा 23 मिनट में परफेक्ट बन जाते हैं। तो मैं यहाँ पर माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर 160 डिग्री पर 23 मिनट के लिए इसे बेक होने के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पर 23 मिनट्स हो चुके हैं और हमारे biscuit अच्छे से बेक हो चुके हैं। और आप यहाँ पर वॉच कर सकते हो फ्रेंड्स, इनका कलर भी बहुत ही शानदार आया है। तो यहाँ पर मेरे 23 मिनट्स में हमारे biscuit अच्छे से बेक हो जाते हैं। यहाँ हमारे biscuit अभी थोड़े से गर्म हैं, तो मैं इसे एक हाई रेक पर सारे biscuit को ट्रांसफ़र कर दूँगी इन्हें ठंडा करने के लिए। इन केस फ्रेंड्स आपके पास में इस तरह की रेक वगैरह नहीं है तो आप इन biscuit को थाली पर या काउंटर टॉप पर कोई सी भी जाली पर भी इसे अरेंज कर सकते हो इन biscuit को ठंडा करने के लिए, ताकि हमारे biscuit का कलर एज इट इज़ रहे। फ्रेंड्स यहाँ हमारे biscuit अब ठंडे हो चुके हैं, तो यहाँ मैं इसे सर्व कर देती हूँ। एकदम 100% bakery style के हमारे biscuit बनकर तैयार है। और फ्रेंड्स आप वॉच कर सकते हो, इनका कलर भी एकदम परफेक्ट है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। जिस तरह से हमने इसे इसके ऊपर जो डिज़ाइन की है ना, तो लग रहे ना, और bakery style के हमारे यहाँ biscuit बनकर तैयार है। तो इन biscuit को तोड़कर मैं इनका क्रंचीनेस भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम बहुत ही ज़्यादा खस्ता क्रंची हमारे यहाँ नमकीन जीरा biscuit बनकर तैयार है। और इस तरह के biscuit आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली के संग इसे चाय के संग एंजॉय कीजिएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ हम हमारी चार बजे की गर्मा गर्म मसाले वाली चाय के साथ में नमकीन जीरा biscuit भी बनकर तैयार है। इस चाय के संग में इन biscuit को आप एंजॉय कीजिए। और यहाँ पर हम मसाले वाली चाय और मसाला किस तरह से घर पर बनाएं, यदि इसकी रेसिपी आपने अब तक वॉच नहीं की है तो इसकी लिंक मैं दे रही हूँ, आप ज़रूर से वॉच कीजिएगा। तो इस तरह की मसाले वाली चाय के संग में नमकीन जीरा biscuit जरूर से ट्राई कीजिएगा और अपने फैमिली के संग एंजॉय कीजिएगा। आप यहाँ पर इस तरह के biscuit बनाकर इस तरह के एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर आसानी से कर सकते हो और इसे आप फेस्टिवल आने पर किसी को भी इस तरह से गिफ्ट भी दे सकते हो। ये बहुत रिच लुक लगेगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप वॉश कर सकते हो, लग रहे ना एकदम bakery style के यहाँ हमारे नमकीन जीरा biscuit बनकर तैयार है। तो एक बार मेरे कहने से मेरे इंग्रेडिएंट के साथ तो इस तरह से नमकीन जीरा biscuit जरूर से ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट करके जरूर से बताइएगा। फ्रेंड्स यदि रेसिपी पसंद आए तो इसे जरूर से लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल kitchenmark को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही नई सी रेसिपी लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।
किसी फेस्टिवल आ रहे फ्रेंड्स तो इस तरह के आप किसे सर्व भी कर, किसे गिफ्ट भी देंगे ना तो ये।